हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। तो आज हम एक नई वीडियो की तरफ चलेंगे। ये है Russian Revolution Part-3. तो Russian Revolution या फिर सोशलिज्म इन यूरोप एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ऑलरेडी हम इसके दो वीडियोस कवर कर चुके हैं। I hope आपको वो पहले दो वीडियोस पसंद आए होंगे और प्लीज़ उन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट डाउन सेक्शन में ज़रूर बताइए कि क्या आप चाहते हैं कि वीडियोस में इम्प्रूव हो, क्या आप चाहते हैं कि ये ऐसे पढ़ाया जाए ताकि मुझे एक अच्छा फीडबैक मिले। तो आज हम बात करेंगे Russian Revolution Part-3 की। तो इसमें हम दो मेजर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। एक है फेब्रवरी रेवोल्यूशन इन पेट्रोग्राड और एक है उसके इवेंट्स, उसके इफेक्ट्स। और नेक्स्ट हम बात करेंगे अक्टूबर रेवोल्यूशन। तो फेब्रवरी रेवोल्यूशन और अक्टूबर रेवोल्यूशन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। उससे पहले हम बात करेंगे the first world war and the Russian empire. तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हमारी history ऑफ इंडिया में कितनी ज़्यादा फेमस हुई थी और ये कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो in 1914 the war broke out between two European alliances, Germany, Austria and Turkey, the Central Powers and the France, Britain and Russia. तो ये सारी कंट्रीज के नाम आपको याद करने पड़ेंगे और इन दो अलायंसेस फॉर्म हुए थे और इनके बीच फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी। इनिशियली वॉर इतनी पॉपुलर नहीं थी, लोग इतने ज़्यादा वॉर को नहीं जानते थे, बट बाद में सपोर्ट थोड़ा थिन हो गया। मतलब ये आप कह सकते हैं जब वॉर एकदम शुरू हुई तो सपोर्ट कम था, धीरे धीरे वो पॉपुलर हुई, बट धीरे धीरे ही बाद में करके सपोर्ट कम हो गया। तो Nicholas refuse to consult the main parties in the Duma. Duma क्या था दोस्तों? डूमा, डूमा एक पार्लियामेंट्री स्ट्रक्चर था जो उसने बनाया था रशिया में। सबसे पहले उसने उसको डिमोलिश कर दिया था, फिर उसने उसको दूसरी बार बनाया था। तो first world war was different on the eastern coast on the western coast. Between 1914, Russian army lost badly in Germany and Austria. Russian army destroyed crops and buildings to prevent the enemy from being able to live off the land. तो रशियन आर्मी इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हार गई थी और रशियन आर्मी ने क्या करा था, सारे क्रॉप्स और बिल्डिंग्स को डिस्ट्रॉय कर दिया। तो दोस्तों इसका रीजन क्या था कि उन्होंने क्रॉप्स और बिल्डिंग्स को डिस्ट्रॉय कर दिया, वो इसलिए करा था कि एनिमी कंट्री उनके रशियन बाउंड्रीज में बाउंड्रीज में ना आ पाए और उनको कोई भी नुकसान ना हो। तो उन्होंने पहले ही खुद से नुकसान कर दिया। Country was cut off from the suppliers of industrial goods by German control of the Baltic Sea. उसके बाद रेलवे लाइंस ब्रेक डाउन होने लगी, पूरे देश का बुरा हाल हो गया, फूड नहीं था, एसेंशियल कमोडिटीज के प्राइसेस बढ़ने लग गए। And for the people in the cities bread and flour became scarce. तो यू, आपको पता ही है दोस्तों, ब्रेड, फ्लोर, मिल्क ये सब बेसिक कमोडिटीज हैं और इन बेसिक कमोडिटीज के ही प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। उसकी वजह से क्या होने लग गया, फूड की शॉर्टेज होने लग गई, क्योंकि प्रोडक्शन हो नहीं रहा था और डिमांड तो उतनी की उतनी है, लोग तो उतने के उतने हैं, पर प्रोडक्शन नहीं हो रहा था।
तो by the winter at the riots at bread shops were common. अब ऑब्वियसली दोस्तों सबको अपना पेट भरना, और जब लिमिटेड सप्लाई है तो लोग आपस में लड़ेंगे कि हमें ये चीज़ मिले या हमें वो चीज़ ज़्यादा मिले, तो इस कारण से प्रॉब्लम होने लगी। तो इसका एक मैं एग्जांपल दूंगी दोस्तों, जैसे कि आपको याद होगा लॉकडाउन के टाइम पे जब एकदम से लॉकडाउन अनाउंस हुआ था तो सारी शॉप्स पे कितनी ज़्यादा भीड़ होती थी। सबको लगता था कि हम अपने घर में राशन भर ले, हमको आगे तक ज़रूरत ना हो। तो उस टाइम भी यही था कि लोगों को लग रहा था कि मार्केट में सब बंद हो गया, अब आगे उन्हें मार्केट में कुछ नहीं मिलेगा। यही दोस्तों यहाँ पे हुआ। बेसिक कमोडिटीज के प्राइस कम हो गए, एसेंशियल सॉरी बेसिक कमोडिटी यानी एसेंशियल कमोडिटीज की प्रोडक्शन कम हो गई और प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए। नेक्स्ट हम चलते हैं दोस्तों फरवरी रेवोल्यूशन में। तो पेट्रोग्राड, पेट्रोग्राड एक जगह थी जहाँ पे बहुत ज़्यादा फूड शॉर्टेज थी। तो पेट्रोग्राड सिटी के बारे में भी मैंने फर्स्ट पॉइंटर्स में एक इंट्रोडक्शन दिया हुआ है जो आप पढ़ सकते हैं और इसको थोड़ा सा आप रिमेंबर कर सकते हैं कि या फरवरी रेवोल्यूशन पेट्रोग्राड से रिलेटेड है। तो पेट्रोग्राड में विंटर्स में फूड की बहुत ज़्यादा शॉर्टेज हो गई थी, वर्कर्स के पास, पास खाना नहीं था। तो लॉकआउट हुआ था फैक्ट्री में और 50 अदर वर्कर्स ने भी उनको ज्वाइन करा था, वुमेन ने उनको, अ, लेड करा था, वुमेन की भी पूरी पार्टिसिपेशन थी और उसी दिन इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाया गया। तो आपको याद होगा दोस्तों 8 मार्च को हम इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाते हैं, तो वहीं से इंटरनेशनल वुमेन्स डे का च-, अ, चलन शुरू हुआ। तो पेट्रोग्राड के बारे में बता रखा है दोस्तों कि वहाँ फूड की एक्सट्रीम शॉर्टेज थी, वर्कर्स के पास फूड ही नहीं था, तो इस वजह से वर्कर ने स्ट्राइक कर दी गई और वुमेन ने भी उन स्ट्राइक्स को लेड करा। गवर्नमेंट ने कर्फ्यू इम्पोज कर दिया of the fashionable area and official buildings were surrounded by workers. On 24th and 25th government called out the cavalry and police to keep an eye on them. उसके बाद गवर्नमेंट ने डूमा, जो कि पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ रशिया था, उसको सस्पेंड कर दिया and politician spoke against this measure. तो दोस्तों ये सब एक तरीके से एक रिलेशनशिप है। क्या रिलेशनशिप? वर्कर्स के पास खाना नहीं था, उनके पास फूड शॉर्टेज थी, उन्होंने स्ट्राइक्स करी। स्ट्राइक्स के लिए गवर्नमेंट आई, गवर्नमेंट ने कर्फ्यू इम्पोज कर दिया ताकि कोई बाहर ना आए। आपको पता ही होगा कर्फ्यू का क्या मतलब होता है। उसके बाद पुलिस, गवर्नमेंट ने कैवलरी बुलाई, पुलिस आ गई और उसके बाद डूमा, जो कि एक ही रास्ता था ताकि वो अपने कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स को रेस कर पाए, क्योंकि रशिया भी एक मोनार्की था, निकोलस उसको रूल करता था। पॉलिटिशियंस ने उसके अगेंस्ट बोला और people were out with force once again. तो हर तरीके से कोशिश हो रही थी कि the freedom of speech and expression जो वर्कर्स की है वो सस्पेंड करी जाए और कोई प्रॉपर सोल्यूशन नहीं निकल रहा था इसके लिए। तो दोस्तों ये है effects, effects of the February revolution in Petrograd.
उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, ये दो स्लाइड्स पे कंटिन्यूड है क्योंकि ये पॉइंटर वाइज मैंने आपको सारे इवेंट्स बताए हैं ताकि आपको एक एक पॉइंट याद हो और ये जब भी क्वेश्चन आप इसको एक पैराग्राफ फॉर्म में लिख सको। तो police headquarters were ransacked, people raised slogans and were out in the streets. जैसे कि लास्ट पॉइंट कहता है कि people were out with force once again. तो उन्होंने स्लोगन्स रेस करे, वो स्ट्रीट्स में आ गए और उन्होंने फायर डिमॉन्स्ट्रेट करी, ये सब उन्होंने करा। इसी बीच में एक officer was shot at the barracks of regiment और other regiments mutinied, voting to join the striking workers. They gathered in the evening to form Soviet और council. This was Petrograd Soviet. उसके बाद डेलीगेशन बनी, delegation was used to meet Nicholas जो कि वहाँ का मोनार्क था। The military commanders advised him to abdicate. उसके बाद क्या हुआ, निकोलस को एब्डिगेट कर दिया गया सेकेंड मार्च को, क्योंकि निकोलस एक प्रॉपर तरीके से रूल नहीं करा था, वर्कर्स की डिस्ट्रेस को नहीं समझ रहा था, कंट्री टर्मोइल में जा रही थी, फूड शॉर्टेज थी, एसेंशियल कमोडिटीज के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे और डूमा को भी सस्पेंड कर दिया गया था। तो provincial government was formed by the Soviet and Duma leaders to run the country. People involved were parliamentaries, workers, women workers, soldiers and military commanders. तो ऑब्वियसली जब हमने निकोलस को एब्डिगेट कर दिया तो अब किसी को तो सरकार चलानी पड़ेगी। तो सरकार चलाने में ये सारे लोग थे जिनको आपको याद करना चाहिए कि पार्लियामेंट्रीज थे, वर्कर्स थे, वुमेन्स थे, सोल्जर्स थे और मिलिट्री कमांडर्स थे। तो ये है दोस्तों अबाउट फेब्रुअरी रेवोल्यूशन, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारी Russian Revolution के अंदर। पेट्रोग्राड में ये रेवोल्यूशन हुआ था, इसका मेन रीजन यही था कि वर्कर्स के पास फूड शॉर्टेज थी, तो वर्कर्स ने स्ट्राइक कर दी थी, वर्कर्स ने लॉकआउट कर दिया था, वो काम पे नहीं आ रहे थे। इसी चक्कर में गवर्नमेंट ने बहुत सारी मेजर्स करी, उन्होंने डूमा को सस्पेंड कर दिया, उन्होंने कर्फ्यू को इम्पोज कर दिया, उन्होंने अपनी पुलिस बुला ली, कैवलरी बुला ली, और उसके अगेंस्ट लोगों ने क्या करा, ये सब करा, स्लोगन्स रेज करने शुरू कर दिए, वो स्ट्रीट्स पे आ गए, वो कैवलरी में नहीं जा रहे थे और इसी बीच बहुत ज़्यादा दंगे हुए, एक ऑफिसर भी शॉट हो गया और इसी बीच में निकोलस को एब्डिकेट कर दिया सेकेंड मार्च को और प्रोविंशियल गवर्नमेंट फॉर्म हुई जिसमें parliamentary workers, women workers, soldier और मिलिट्री कमांडर्स थे। उसके बाद फेब्रवरी रेवोल्यूशन तो हो गया, बट फेब्रवरी के बाद क्या हुआ, मतलब उस रेवोल्यूशन से इफेक्ट्स क्या हुए। तो जो लिबरल थे और सोशलिस्ट थे उन्होंने एक इलेक्टेड गवर्नमेंट बना ली। तो पब्लिक मीटिंग्स और एसोसिएशन पे जो भी रिस्ट्रिक्शंस थी, जैसे आपको पता होगा रशिया में पॉलिटिकल पार्टीज खोलना इलीगल था, पब्लिकली एसोसिएशन बनाना या फिर मीटिंग्स करना वो भी इलीगल था, वो सब रिस्ट्रिक्शंस हटा दिए गए। और इसी बीच army officials, land owners, industrialist influential हो गए, क्योंकि निकोलस के टाइम क्या था, जो चर्च के लोग थे या फिर जो नोबिलिटी के लोग थे सिर्फ वही इन्फ्लुएंशियल थे, पर अब आर्मी ऑफिशियल, लैंड ओनर्स और इंडस्ट्रियलिस्ट भी हो गए। तो जैसे कि आपको पता है कि बोल्शेविक और मैनशिक दो ग्रुप्स थे, तो बोल्शेविक का लीडर व्लादिमीर लेनिन था। लेनिन ये चाहता था कि जो पार्टी होती है वो कैसी होनी चाहिए, क्लोज्ड होनी चाहिए, उसमें लिमिटेड नंबर ऑफ मेंबर्स होने चाहिए। वो return to Russia from his exile. तो Lenin demanded three things termed as April thesis. He wanted war to end, land to be transferred to peasants and banks to be nationalised. He also emphasised on renaming the Bolshevik party to communist party. तो ये दोस्तों थर्ड पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो कि मैं समझाऊं। और ये तीन नीड्स थी जो कि लेनिन चाहता था। लेनिन कौन था? बोल्शेविक पार्टी थी और मेंशेविक, दो तरीके के रिजीम्स थे। उनका लीडर एक लेनिन था और पिछली मेरी वीडियो में ये भी बता रखा है कि लेनिन को किस तरीके की पार्टी चाहिए थी। अब उसकी ये तीन डिमांड्स थी। और ये पार्टीज इनिशियली फॉर्म किस लिए हुई थी? ताकि पीजेंट्स के राइट हो। पीजेंट्स के क्या राइट थे दोस्तों? क्योंकि उनको अपना लैंड वापस मिल जाए, जिस लैंड पे वो खेती बाड़ी करते हैं उसका टैक्सेस और उसका रेवेन्यू पीजेंट्स को मिले, ना कि नोबिलिटी और क्लर्जी को मिले। उसके बाद वर्कर्स मूवमेंट स्प्रेड होने लग गई, यूनियंस बनने लगी, एसोसिएशंस बनने लगी, पब्लिक मीटिंग्स होने लग गई। और when the provincial government saw its power reduced and Bolshevik influence grew, Bolshevik influence grew, क्यों ग्रू हुआ? क्योंकि लेनिन की डिमांड्स थी वो फुलफिल होने लगी और वो रशिया अपने एग्जाइल से आने लग गया। तो क्या करने लगे थे? Started to take stern measures ताकि ये बोल्शेविक रेवोल्यूशन कम हो सके। और लास्ट पॉइंट भी आप पढ़ सकते हैं दोस्तों, peasants and their socialist revolutionary leaders pressed for a distribution of land. Encouraged by the socialist revolutionaries, peasants seized land between July and September. I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा दोस्तों। तो ये मेन था। सबसे पहले फरवरी रेवोल्यूशन हुई। रेवोल्यूशन क्यों हुई मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ। फूड शॉर्टेज थी, वर्कर्स स्ट्राइक पे आ गए थे, फैक्ट्री में लॉकडाउन हो गया था। इस बीच गवर्नमेंट ने कर्फ्यू इम्पोज करा, गवर्नमेंट ने कैवलरी बुलाई, गवर्नमेंट ने freedom of speech and expression ban करने की कोशिश की। इसी के बाद निकोलस जो कि वहाँ का मोनार्क था रशिया का, वो सेकेंड मार्च का एब्डिगेट हो गया और उसके बीच एक नई प्रोविंशियल गवर्नमेंट फॉर्म हुई। उसके बाद फरवरी के बाद क्या हुआ, सारी public meetings, associations, political parties पे सारी रिस्ट्रिक्शंस हटा दी गई। लेनिन एग्जाइल से और लेनिन की ये थ्री डिमांड्स थी। बोल्शेविक पार्टी का लीडर लेनिन था जिसकी प्रेजेंस बहुत ज़्यादा बढ़ने लग गई थी और सोशलिस्ट और एक रेवोल्यूशनरी पार्टीज चाहते थे कि लैंड का रीडिस्ट्रीब्यूशन हो, पीजेंट्स के बीच अच्छे से लैंड बांट दिया जाए, ना कि सारा लैंड क्लर्जी और नोबिलिटी को दिया जाए। उसके बाद दोस्तों जैसे ही फरवरी खत्म हुआ अक्टूबर आ गया और एक अक्टूबर की नई रेवोल्यूशन होगी जो है अक्टूबर रेवोल्यूशन इन 1917। तो conflict between the provincial government and Bolshevik grow. तो जैसे कि दोस्तों हर चीज को आपको रिलेट करना चाहिए कि फरवरी में कुछ ऐसा हुआ होगा जिससे कि अक्टूबर में रेवोल्यूशन आई। फरवरी रेवोल्यूशन के बाद जब लेनिन वापस आ गया और उसने अपनी एक बहुत बड़ी पार्टी बनानी बना ली, बोल्शेविक पार्टी, जिसको बाद में कम्युनिस्ट पार्टी के नाम से जान, जानते हैं हम।
तो उस पार्टी का प्रेजेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया। वो पार्टी चाहती थी कि पीजेंट्स के लिए ज़्यादा राइट्स हो, मतलब उस पार्टी का इन्फ्लुएंस हमारी रशिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गया। और जो वहाँ की प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट में कौन कौन थे दोस्तों? Parliamentaries, worker, women and soldiers and military commanders. तो ये सारे लोग थे दोस्तों, इनके बीच में आपस में काफी कॉन्फ्लिक्ट्स होने लग गई। दोस्तों मैं आपको बार बार रिपीट इसलिए करके बताती हूँ ताकि आप चीज़ों को रिलेट कर पाएं, क्योंकि ये थोड़ी बहुत चीज़ें टफ है, इसमें इनको रिमेंबर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो जितनी बार मैं रिपीट करूंगी उतनी बार आप चीज़ों को अच्छे से रिलेट कर पाएंगे और अपने दिमाग में सोचेंगे कि फरवरी के बाद कुछ तो ऐसा हुआ कि अक्टूबर में रेवोल्यूशन आ गई। तो लेनिन, लेनिन कौन था दोस्तों? बोल्शेविक पार्टी का leader. Persuaded the Petrograd Soviet and Bolshevik party to agree to a socialist seizure of party. To organize the seizure, a military revolutionary committee was appointed by the Soviet under Leon Trotsky. तो मिलिट्री रेवोल्यूशनरी कमेटी एस्टैब्लिश हुई। बोल्श-, अ, बोल्शेविक लीडर लेनिन की अपनी डिमांड्स थी, वो चाहता था कि सोशलिस्ट सीजर ऑफ पार्टी हो या फिर एक नई सोवियत गवर्नमेंट हो जिसका एक नया लीडर हो। तो सारा लेनिन की इन्फ्लुएंस में रशिया चलने लग गई थी। उसके बाद जब नई पार्टी फॉर्म हुई थी मिलिट्री रेवोल्यूशनरी पार्टी, वो अपने तरीके से चलाने लगी। Supporters to seize government officers, arrest ministers, minister जो कि, अ, निकोलस के टाइम पे काम करते थे। तो by the nightfall the city was under the committee's control and ministers had surrendered. At a meeting of the All Russian Congress of Soviets in Petrograd, the majority approved the Bolshevik action. तो बोल्शेविक पार्टी का मेन एम था कि ज्यादा से ज्यादा पावर पीजेंट्स को मिले। वो चाहता था कि जितने भी ये मिनिस्ट्री है, क्लर्जी है, नोबिलिटी है, इनकी पावर सीज कर दी जाए और इनको कोई भी एक्स्ट्रा बेनिफिट्स ना मिले। तो इसलिए उन्होंने सबसे पहले मिनिस्टर्स को सरेंडर करने को बोला और गवर्नमेंट ऑफिसेस को बंद करने को बोला, क्योंकि उसमें लोग क्या करते थे, काम नहीं करते थे, सारा काम वर्कर पीजेंट से लेते थे, उनकी वर्किंग कंडीशंस अच्छी नहीं थी। इस तरीके से, अ, लेनिन का इन्फ्लुएंस रशिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। और लेनिन ने अपनी कौन सी पार्टी बनाई, मिलिट्री रेवोल्यूशनरी कमेटी बनाई, जिसका लीडर का आपको नाम भी याद रखना चाहिए। उसके बाद दोस्तों हमने क्या-क्या पढ़ा है अब तक, फरवरी रेवोल्यूशन, उसके इफेक्ट्स, अक्टूबर रेवोल्यूशन जिसमें क्या हुआ था, सिक्सटीन्थ अक्टूबर 1917 को लेनिन ने, अ, परसुएट करा था पेट्रोग्राड सोवियत और बोल्शेविक पार्टी ताकि वो एक सोशलिस्ट सीजर ऑफ पार्टी बना पाए। एक मिलिट्री रेवोल्यूशनरी कमेटी फॉर्म हुई थी। उसके बाद uprising began on 24 October, prime minister Kerensky left the city to summon troops. उसके बाद क्या हुआ था, early morning military man loyal to government, जो मिलिट्री कमेटी थी उनके लोगों ने गवर्नमेंट ऑफिसेस को सीज कर दिया था और मिनिस्टर्स को सरेंडर होने के लिए बोला था।
उसके बाद क्या हुआ, हैवी फाइटिंग हुई मॉस्को में। By December Bolshevik controlled the Moscow. तो ऑब्वियसली बोल्शेविक का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और वही मॉस्को मतलब जो रशिया की कैपिटल है उसको कंट्रोल करने लग गए थे। और people involve in the troops were Lenin था, बोल्शेविक और प्रो गवर्नमेंट, जो कि गवर्नमेंट के अगेंस्ट थे, क्योंकि इनका मेन एम था कि गवर्नमेंट ऑफिसेस को बंद कर जाए, मिनिस्टर्स को सरेंडर कर दिए जाए और जो सारी कंट्री है वो एक सोशलिस्ट पार्टी की तरह काम करे। और मेजॉरिटी ऑफ लोगों को ये एक्शन भी सही लगा, इसलिए मेजॉरिटी ऑफ लोगों ने अप्रूव भी करा इसको। और बोल्शेविक पार्टी का मेन एम ये भी था कि कुछ भी प्राइवेटाइजेशन नहीं होना चाहिए, सब कुछ गवर्नमेंट, अ, पार्टी के अकॉर्डिंग होना चाहिए, क्योंकि उनको लगता है प्राइवेटाइजेशन में जो इंडस्ट्रीज हैं वो ज़्यादा काम लेती हैं वर्कर से, उनकी प्रॉपर उनको वेजेस नहीं देती, उनको प्रॉपर सैलरी नहीं देती और उनको कोई वर्किंग आवर्स फिक्स नहीं देती। तो इसलिए वो चाहती थी कि गवर्नमेंट रूल बेस्ड हो और उसमें जितना भी प्राइवेटाइजेशन है या फिर जो मिनिस्टर्स अपनी फालतू पावर एक्सरसाइज कर रहे हैं, जो गवर्नमेंट ऑफिसेज में कुछ भी काम नहीं हो रहा, उन सबको बंद कर दिया जाए। उसके बाद चलते हैं दोस्तों आफ्टर अक्टूबर। अक्टूबर के बाद क्या हुआ, तो जो बोल्शेविक थे वो totally oppose to private party property. जैसे कि अभी मैंने पिछली स्लाइड में बताया, बोल्शेविक्स को गवर्नमेंट रूल चाहिए था, उनको प्राइवेट प्रॉपर्टीज या, अ, जो ये प्राइवेटाइजेशन है नहीं चाहिए थी। और पिछली डिमांड में क्या बोला था लेनिन ने, लेनिन ने ये हमको बोला था कि Lenin wanted the banks to be nationalised. तो यही हो गया दोस्तों, इंडस्ट्री और बैंक्स नेशनलाइज हो गए। लैंड को सोशल प्रॉपर्टी डिक्लेयर किया गया क्योंकि उसे प्राइवेट प्रॉपर्टी पसंद नहीं थी, and were allowed to seize the land of nobility, क्योंकि पीजेंट्स और फार्मर्स का सारा लैंड नोबिलिटी के पास था और नोबिलिटी से सारा लैंड ले लिया गया। तो हर चीज को दोस्तों रिलेट करो। बोल्शेविक को प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं पसंद थी, इसलिए उसने सारी प्रॉपर्टी जो भी इसको सोशल प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर दिया। उसको बैंक्स और इंडस्ट्री को नेशनलाइज करना था तो वो काम भी हो गया। उसको चाहता था कि वो पीजेंट्स के पास सारा लैंड हो तो नोबिलिटी से सारा लैंड लेके पीजेंट्स को दे दिया गया। उनको मिनिस्टर्स और गवर्नमेंट ऑफिसेस पसंद नहीं थे, इसलिए उन्हें सारी मिनिस्ट्री के टाइटल्स को हटा दिया गया और आर्मी और ऑफिशियल्स के लिए न्यू यूनिफॉर्म इंट्रोड्यूस कर दी। उसके बाद उनको पार्लियामेंट्री रूल पसंद था, उनको डूमा स्ट्रक्चर पसंद था, इसलिए उन्होंने इलेक्शन भी कर दिया, बट उनको इतना इलेक्शंस में मेजॉरिटी सपोर्ट नहीं मिला क्योंकि अब भी वहाँ पे मोनार्क का रूल लोगों को वही आदत थी, तो इलेक्शंस वगैरह में उनको इतना मेजॉरिटी नहीं मिला। उसके बाद Russia became one state party. तो रशिया में एक ही पार्टी थी, बोल्शेविक पार्टी, जिसका नाम कम्युनिस्ट पार्टी में भी चेंज कर दिया था। उसके बाद उसने जो भी रिस्ट्रिक्शंस ऑन ट्रेड एसोसिएशंस थी, पब्लिक मीटिंग्स थी, वो हटा दी गई थी, इसलिए ट्रेड यूनियंस थे पर वो अंडर कंट्रोल थे।
A process of centralised planning was introduced, जिससे क्या हुआ, 5 ईयर प्लान बनाए गए, 10 ईयर प्लान बनाए गए, जिससे इकोनॉमिक ग्रोथ हुआ, प्रोडक्शन इंक्रीज हुई। An extended schooling system developed. Schooling system वहाँ पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता बच्चों की पढ़ाई पे, तो उन्होंने एक एक्सटेंडेड स्कूलिंग सिस्टम बना दिया जिसमें वोकेशनल ट्रेनिंग्स थी ताकि वो स्कूलिंग के बाद भी अच्छी तरह पढ़ पाएँ। और collectivisation of farm started. Collectivisation of farms के लिए एक अलग टॉपिक है, उसमें हम अलग से डिस्कस करेंगे, पर अभी के लिए दोस्तों यही था। तो I hope आपको सारे टॉपिक्स इसमें ढंग से क्लियर हो गए होंगे, और फिर भी नहीं तो मैं एक बार सारे जो भी हमने आज की वीडियो में डिस्कस करा है मैं उन सबको एकदम एकदम जल्दी से रिपीट करती हूँ। सबसे पहले हमने पढ़ा था रशियन एम्पायर और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बीच, जिसमें रशिया बुरी तरह हार गई थी और जिससे क्या हुआ, रशिया में फूड की शॉर्टेज होने लग गई और एसेंशियल कमोडिटीज के प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए, रायट्स होने लग गई ब्रेड शॉप्स पे। उसके बाद फेब्रवरी रेवोल्यूशन हुआ। फेब्रवरी रेवोल्यूशन में फूड शॉर्टेज थी, वर्कर स्ट्राइक पे आ गए थे, गवर्नमेंट ने कर्फ्यू इम्पोज कर दिया था और the streets thronged with demonstrators raising slogans about bread, wages, better hours and democracy. तो उनको अच्छा खाना चाहिए था, अच्छी वेजेस चाहिए थी, बेटर वर्किंग आवर्स चाहिए थे और डेमोक्रेसी चाहिए थी। Government called out the cavalry but they refuse to fire on the demonstrators. इसी के बीच एक ऑफिसर की भी डेथ हो गई। इसी के बीच सोवियत लीडर्स ने एक प्रोविंशियल गवर्नमेंट फॉर्म करी, क्योंकि जो निकोलस था वो वहाँ का मोनार्क था, वो एब्डिगेट हो गया था। और Petrograd had led to the February revolution, जिसके बाद क्या हुआ, मोनार्की खत्म हो गई थी रशिया में, क्योंकि मोनार्क एब्डिगेट हो गया था और उसकी जगह क्या बन गई थी, प्रोविंशियल गवर्नमेंट। प्रोविंशियल गवर्नमेंट में जैसे मैंने आपको बताया कि बोल्शेविक पार्टी का एकदम से रूल बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो गया था, लेनिन की डिमांड्स बाद में फुलफिल हो गई थी, बैंक्स को वो चाहता था नेशनलाइज हो, पीजेंट्स को वापस उनका लैंड मिल गया था नोबिलिटी में, नोबिलिटी से ट्रेड यूनियंस और एसोसिएशंस हम फॉर्म कर सकते थे। उसके बाद अक्टूबर रेवोल्यूशन हुआ। अक्टूबर रेवोल्यूशन में क्या था, दो तरीके की सरकारें वहाँ काम कर रही थी, एक तो प्रोविंशियल और एक बोल्शेविक पार्टी। उनके बीच में आपस में लड़ाई दंगे हुए। तो Lenin persuaded the Petrograd Soviet and the Bolshevik party to agree to a socialist party, क्योंकि उसे प्राइवेटाइजेशन पसंद नहीं था, उसने उसने सोशलिस्ट लैंड को एग्री करा और मिलिट्री रेवोल्यूशनरी कमेटी स्टैब्लिश करी, जिसने सबसे पहला काम क्या करा, सारे मिनिस्टर्स को अरेस्ट करा और गवर्नमेंट ऑफिसेज को सीज कर दिया गया। उसके बाद क्या हुआ, बोल्शेविक पार्टी वहाँ चलने लगी और उसके एक्शंस को सबने अप्रूव करा। और आफ्टर अक्टूबर आप इस स्लाइड पे देख सकते हैं ये सारे चेंजेस किए गए। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे सिविल वॉर के बारे में, और making a socialist society, Stalinism and collectivisation, and उसके बाद हम last topic global influence of Russian revolution under the USSR. तो ये चार टॉपिक्स हमारे रह गए हैं जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो इसी से हमारा Russian revolution and socialism in Europe जो कि एक बहुत बड़ा और मेजर इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो कवर हो जाएगा। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई भी फीडबैक देना हो तो प्लीज़ कमेंट डाउन सेक्शन में बताइए। Thank you.